Hi, good afternoon. Welcome to swami viviekanand institute. As you know, I am Anjaneya Tiwari and I am recording this session for you. अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं और हम देख चुके हैं। अब देखो क्या हुआ करता था, तुम्हें मैंने मैप बना के दिखाया था। क्या दिखाया था? देखो क्या इंडिया की हालत थी इस टाइम पे। ये कुछ ऐसा इंडिया का मैप होता है, ठीक। तो यहाँ पे क्या होता है, यहाँ मथुरा तक, ठीक है, तो मथुरा तक तुम मान सकते हो I S P के का रूल हुआ करता है, इंडो ग्रीक शाखा पार्थियन कुषाण, ठीक है। इसी क्रोनोलॉजी में आए हैं, इसी क्रोनोलॉजी में तुम याद रखोगे, ठीक। यहाँ पे जो मौर्यंस हुआ करते थे, जो ये वाला एरिया है, ठीक, तो वो किसके अंडर में हुआ करता था? वो अंडर में हुआ करता था अल्टीमेटली सबसे पहले थे सुंगा, जिसमें पुष्यमित्र सुंगा आए थे, और इसके बाद जब सुंगा हट जाते हैं तो लास्ट रूलर जो होते हैं उनको मार दिया जाता है। फिर आते हैं वासुमित्र, जो कि फॉलो करते हैं कण्वा डायनेस्टी। ये कहाँ पे रहती है? अल्टीमेटली पाटलिपुत्र के आसपास रहती है। अब देखो सेकंड सेंचुरी के आसपास क्या होता है, एक और डायनेस्टी निकल के आती है जो डेक्कन में होती है, जिसे हम कहते हैं सातवाहना, ठीक। तो सातवाहना जो होते हैं, याद करो, ये शाखा से लड़ते रहते हैं। एक तो ये होते हैं, इसके बाद और कौन होता है, और यहाँ पे होते हैं चोला, यहाँ केरला पे होते हैं चेरा, और यहाँ मदुरई के आसपास जो होते हैं वो होते हैं पांड्या। तो ये कुछ चल के इंडिया का पॉलिटिकल मैप बनता है। कब बनता है? ये बनता है 200 बीसी से लेके 300 एडी के आसपास तक। तो तब के टाइम पे ये वाला मैप जो है वो इंडिया का बन रहा होता है। तुम्हें ये पॉलिटिकल डेवलपमेंट पता होना चाहिए, जब हमें मैप्स पता होंगे, जब हमें लोकेशन पता होंगी, तो हम चीज़ों को और अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक। और खुद ही अगर हम मैप बना के सीखना बनाना सीख जाएं तो इससे अच्छा क्या ही हो सकता है। अब देखो यहाँ पे भी हम क्या करने वाले हैं, हम पॉलिटिकल हिस्ट्री देखने वाले हैं, सोसाइटी इकोनॉमी हम एक साथ डिस्कस करेंगे आगे क्लासेस में। अभी हम सिर्फ पॉलिटी पॉलिटी देखते हैं, जिससे एक पूरा एक सिंक बना रहा है, हमें सब चीज़ें समझ में आती रहे। पॉलिटी समझ में आ जाएगी तो इकोनॉमी और सोसाइटी इतना ज़्यादा कठिन नहीं है इनकी चीज़। चलो ठीक है, सुंगा के बारे में बात करते हैं। तो लास्ट रूलर जो हुआ करते थे पुष्यमित्र सुंग, सॉरी जो लास्ट रूलर हुआ करते थे मौर्यास के बृहद, इनको हटा के जो इनके मिलिट्री कमांडर थे पुष्यमित्र सुंगा, ये क्या करते हैं, ये सुंगा डायनेस्टी की स्थापना करते हैं। अब ये क्यों सुंगा डायनेस्टी की स्थापना करते हैं, क्यों ये उनको मार देते हैं, इसका एक सबसे बड़ा रीज़न तो ये हुआ करता था कि जो अशोका के सक्सेसर हुआ करते थे वो वीक सक्सेसर हुआ करते थे, ठीक। सबसे पहला रीज़न तो ये हो गया। दूसरा रीज़न क्या हो गया कि जो अशोक हुआ करते थे वो क्या थे, उन्होंने बुद्धिज़्म का बहुत प्रमोशन किया था, ठीक। तो जब बुद्धिज़्म का तुम बहुत ज़्यादा प्रमोशन करोगे और ये पैन इंडिया एम्पायर बन गया था, पूरे इंडिया में ये एम्पायर फैल चुका था, तो अल्टीमेटली क्या होता है कि बुद्धिज़्म के बाद जो ब्राह्मण्स होते हैं वो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा चिढ़ जाते हैं, क्योंकि उनकी डोमिनेंस जो होती है वो बुद्धिज़्म के टाइम पे ऑब्वियसली कम हो जाती है, है ना। तो फिर क्या होता है, इससे ब्राह्मण चिढ़े होते हैं और ये पुष्यमित्र सुंगा जो होता है ये अल्टीमेटली ब्राह्मण हुआ करता है। और ये क्या करता है, ये कहा जाता है कि इसने बदला लेने के लिए जो इसने मौका देखा कि एक बार जो बृहद होते हैं वो अपनी मिलिट्री को चेक कर रहे होते हैं और अल्टीमेटली ये निकलता है और उनको तलवार से मार देता है, ठीक। तो पुष्यमित्र सुंगा जो होते हैं वो मारे जाते हैं, फाइन।
इस चीज़ को तुम ध्यान रखना। इसके बाद अब देखो शुंगास के बारे में जानते हैं हम, इस, जानते हैं सोर्सेस, कौन कौन से सोर्सेस से हमें इनके बारे में पता चलता है। सबसे पहले हर्षचरित्र से जानते हैं। हर्षचरित्र किसने लिखी है, ये सवाल एक बार मैचिंग में पूछ चुके हैं, बाणभट्टा, ठीक है, बाणभट्टा ने हर्षचरित्र लिखी है। और तुम मुझे अगर कमेंट करके बता पाओ कि बाणभट्टा जो है वो अपने आप को किन दो राइटर्स से कंपेयर करता है, ठीक, किन दो राइटर्स से अपने आप को कंपेयर करता है। चलो एक मैं बता देता हूँ कालिदास, एक बताओ तुम कमेंट करके कि किससे ये अपने आप को कंपेयर करता है। यूजीसी ने सवाल पूछ लिया है एक बार, ठीक। तो हर्षचरित्र की जो पुष्यमित्र शुंगा, हर्षचरित्र की जो हर्षचरित्रा है सॉरी जो बाणभट्ट ने लिखी है, उसमें हमें पता चलता है कि पुष्यमित्र शुंगा जो हुआ करते थे वो मौर्यन आर्मी के कमांडर हुआ करते थे और उन्होंने ही बृहद को मारा है। और कब मारा है, वन एट्टी एट सेवन बीसी के आसपास इन्होंने मारा है। अब अगर हम इनकी ओरिजिन की बात करें तो कहा जाता है कि शुंगा जो हुआ करते थे इनके बारे में काफ़ी जगह से पता चलता है। एक तो हमें पता चलता है विधंकना उपनिषद से। विधंका उपनिषद जो किसने लिखा है, ये यज्ञवल्क और किसके बीच में डिस्कशन है, गार्गी के बीच में डिस्कशन है, ठीक। ये मैं तुम्हें क्यों बता रहा हूँ कि अल्टीमेट देखो ओरिजिन कोई नहीं पूछने वाला, बट ये टेक्स्ट मेंशन है ना ये पूछे जाते हैं, इसलिए हम तुम्हें ये बता रहे हैं, ठीक। इसके बाद पनिनी से भी हमें जानने को मिलता है। पनिनी क्या लिखते हैं, पनिनी अपनी किताब लिखते हैं अष्टाध्यायी, ठीक, ये ग्रामेटिकल बुक है पनिनी की अष्टाध्यायी। इसके बाद कालिदास क्या लिखते हैं, कालिदास लिखते हैं मालविका अग्निमित्रम, ठीक है। तो ये चंद्रगुप्त द्वितीय के टाइम पे होते हैं और ये भी किसके बारे में बात करते हैं, ये भी बात करते हैं शुंगा के बारे में। एक्चुअली जो मालगा मालविका अग्निमित्रम का जो अग्निमित्र है वो पता है कौन होता है, वो पुष्यमित्र शुंगा का बेटा होता है, ठीक। तो ये तुमने अगर शायद नोवेल कभी पढ़ी हो तो तुमने पता होगा तुम्हें इस बारे में। इसके बाद इन सबसे हमें ये पता चलता है कि शुंगा हुआ करते थे वो ब्राह्मण हुआ करते थे, ठीक। इस चीज़ को तुम ध्यान रखना। अब इनका एम्पायर कहाँ से कहाँ तक हुआ करता था, तो इनका जो एम्पायर हुआ करता था वो अल्टीमेटली पाटलिपुत्र से लेके अयोध्या और विदिशा के आसपास तक ये फैला हुआ था। विदिशा कहाँ है, विदिशा एमपी में पड़ता है ना। इसके बाद और जो हमें टेक्स्ट देखने को मिलते हैं, दिव्यदाना, दिव्यदाना ये बुद्धिस्ट टेक्स्ट है। तारनाथ ये भी बुद्धिज्म का टेक्स्ट है। तो ये इससे हमें क्या पता चलता है कि इनका जो एम्पायर हुआ करता था वो जलंधर और पंजाब, शखला पंजाब तक भी फैला हुआ करता था। अब इनकी लड़ाई किस किस से चलती थी, तो वो अगर हम देखें तो मालविका अग्निमित्रम से हमें जानने को मिलता है कि पुष्यमित्र शुंगा जो होते हैं वो विदर्भा के राजा जो होते हैं उनसे जाके लड़ जाते हैं और इससे कौन जीतता है, इसमें शुंगा ही जीतते हैं, ठीक। इसके बाद और हमें क्या पता चलता है, इससे हमें एक चीज़ और पता चलती है कि जो पतंजलि होते हैं, पतंजलि किताब का नाम क्या है, महाभाष्य। ये चीज़ें तुम्हें ध्यान रखनी है क्योंकि ये सवाल आ चुके हैं, वरना हम तुम्हें ये सब चीज़ें पढ़ाना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है क्योंकि ये सब कोई नहीं पूछता, बट जो टेक्स्ट हैं ये पूछ लिए जाते हैं, लेकिन तुम्हें पता तो होना ही चाहिए सब कुछ क्योंकि हम लोग हिस्ट्री काफ़ी डीप में पढ़ रहे हैं। तो पतंजलि जो होते हैं वो एक चीज़ क्या लिखते हैं, वो ये चीज़ लिखते हैं, वो कहने लगते हैं कि यवना आने लगे हैं अब इंडिया के अंदर, ठीक है। इंडिया के अंदर यवना का आना शुरू हो गया। यवना क्या होता है, यवना हम कहा करते थे फॉरेनर्स को, ठीक है। तो फॉरेनर्स का आना शुरू हो गया, ये हमें पतंजलि की महाभाष्य से जानने को मिलता है। और इसके बाद जब यवना आ जाते हैं तो इनकी लड़ाई भी होती है। किससे होती है, पुष्यमित्र शुंगा से लड़ाई होती है। तो पुष्यमित्र शुंगा क्या करता है, पुष्यमित्र शुंगा जो होता है वो अश्वमेघ यज्ञ भी करवाता है। फाइन, ठीक, समझ गए। इसके बाद और अगर हम देखें तो क्या होता है, फिर अगर हम बाद में देखें तो ये जो शुंगा डायनेस्टी होती है अल्टीमेटली 112 साल के लिए रूल करती है और इनका जो लास्ट रूलर हुआ करता है वो देवभूति हुआ करता है, ठीक। और देवभूति के साथ देखो कहते हैं ना कि history अपने आप को रिपीट करती है। कैसे रिपीट करती है कि पुष्यमित्र शुंगा जो हुआ करते थे उन्होंने क्या किया था, उन्होंने बृहद को मार के अपनी गद्दी हथियाई थी और फिर उनके साथ भी, उनकी डायनेस्टी के साथ भी यही हुआ कि क्या हुआ, लास्ट रूलर जो देवभूति थे उन्हें किसने मार दिया, उसने उसे वासुदेवा ने मार के क्या किया, कण्वा डायनेस्टी की फाउंडेशन कर दी, ठीक, समझ गए। तो ये ऐसे करके तुमसे history कैसे रिपीट करती है इसका तुम एक एग्जाम्पल ले सकते हो। कभी तुम पीएचडी का इंटरव्यू देने जाओगे तो तुमसे ये सब चीज़ें जो होती हैं वो पूछी जा सकती हैं। अब देखो शुंगा के टाइम पे ही क्या होता है, शुंगा के टाइम पे किंग हुआ करते हैं। कौन किंग हुआ करते हैं, किंग एल्टियोडस। हमने तुम्हें पहले ही बताया था किंग एल्टियोडस क्या करते हैं, अपना एक एम्बेसडर भेजते हैं जिसका नाम क्या होता है, जिसका नाम होता है हेलीडोरस, ठीक है। तो हेलीडोरस होता है। उनके टाइम पे क्या करते हैं कि वो अपना एक एम्बेसडर भेजते हैं। हेलीडोरस किसके टाइम पे भेजते हैं, शुंगा के टाइम पे ही भेजते हैं। और ये क्या करता है, ये अपना बेसनगर का एक पिलर गड़वाता है, ठीक है, बेसनगर का पिलर गड़वाता है और वहां पे एक अभिलेख उस पर लिखवाता है। उसमें क्या लिखवाता है कि मैं जो हूँ, मैं भगवान विष्णु का भक्त हूँ और मैं गरुड़ की यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैं गरुड़ की यहाँ पे मूर्ति वगैरह बनवा रहा हूँ। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं ये यहाँ पे ये लिखवाते हैं। सॉरी, विष्णु भगवान जो है उनका जो रूप नहीं होता है भगवान कृष्ण, उनका सॉरी मैं फॉलोअर हूँ, ये चीज़ इसमें लिखी हुई है, ठीक। तो इस चीज़ को तुम ध्यान रख लेना, फाइन। और ये किस लैंग्वेज में है, ये प्राकृत लैंग्वेज में लिखा हुआ है और इसके बाद ब्राह्मी स्क्रिप्ट में भी ये लिखा हुआ है, ठीक। तो ये चीज़ तुम ध्यान रखना। और ये कौन सा एम्बेसडर होता है, ये ग्रीक का एम्बेसडर होता है, ठीक है। तो ग्रीक से और भी पहले लोग आते रहे हैं, याद करो हमने बहुत सारे तुम्हें बताए थे कि पहले क्या कहा जाता है कि मेगस्थनीज भी आए थे ग्रीक से। तो ये सब चीज़ें जो होती हैं ये चलती रहती हैं, बट इतना ही हमें जानने की जरूरत है शुंगा के बारे में, और कुछ हमें इससे जानने की आवश्यकता नहीं पड़ती क्योंकि इतना बड़ा इससे नहीं पूछा जाता है कुछ, ठीक है। बाकी इसके बाद आते हैं सातवाहना। अब सातवाहना जो होते हैं, सातवाहना को एक सेकेंड, सातवाहना को इंस्क्रिप्शंस में आंध्रा भी कहा जाता है। अशोका जो होते हैं वो अपने इंस्क्रिप्शंस में सात-, सातवाहनास को आंध्रा कहा करते हैं और ये कहा कहते हैं कि ये जो होते हैं ये फ्रेंडली लोग हुआ करते हैं। और ये कहाँ पे रूल करते हैं, ये अल्टीमेटली रूल किया करते हैं, सॉरी ये अल्टीमेटली रूल करते हैं कहाँ पे, डेक्कन के आसपास, महाराष्ट्र के आसपास इनका रूल चला करता है, ठीक। इसके बाद ये फर्स्ट सेंचुरी बीसी के आसपास इनका आना शुरू होता है और थर्ड सेंचुरी बीसी के आसपास इनका एंड भी हो जाता है, फाइन। इसके बाद और देखते हैं ये अपने आप को किस नाम से जाना करते थे, ये अपने आप को पुराण में नाम इनका दिया है आंध्र भित्तिया। तो आंध्र भित्तिया नाम से इनको जाना जाता है। भित्तिया का मतलब होता है सर्वेंट। तो कहा जाता है कि हो सकता है कि ये सर्वेंट हुआ करते हो, ठीक, किसी ना किसी के सर्वेंट हुआ करते हो, ऐसा माना जाता था। किसके सर्वेंट हुआ करते हो, मौर्यों के सर्वेंट हुआ करते हो, ठीक। तो ऐसा भी हमें जानने को मिलता है।
और इसके बाद हमें क्या जानने को मिलता है, हमें ये जानने को मिलता है कि इनका रूल कहाँ हुआ करता था। तो कोई कोई कहा करता था इनका जो रूल हुआ करता था वो ईस्टर्न डेक्कन में हुआ करता था, कोई कोई कहा करता था इनका रूल जो हुआ करता था वो वेस्टर्न डेक्कन में हुआ करता था। तो ये जो कुछ इनकी कॉन्ट्रोवर्सी जो है वो इनको लेके चलती रहती है। कहा करते हैं सातवाहना के जो कॉइन हुआ करते थे कोटालिंगला और संगनागेड़ी से मिले हुए, ये आंध्र प्रदेश का जो है ये ईस्टर्न वाला इलाका है, ठीक है, सॉरी वे ईस्टर्न, हाँ ईस्टर्न वाला इलाका है। लेकिन कुछ हमें जो इंस्क्रिप्शन इनके देखने को मिलते हैं, जो हमें नाना घाट इंस्क्रिप्शन देखने को मिलता है, जो नासिक इंस्क्रिप्शन देखने को मिलता है, इससे हमें पता चलता है कि ये वेस्टर्न तरफ रूल किया करते थे। बट अल्टीमेटली हम ये मान लेते हैं कि ये लोग आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र के रीजन में रूल किया करते होंगे, ठीक। अब इनका फाउंडर कौन हुआ करता था, तो सातवाहना का फाउंडर हुआ करता था सिमुक। सिमुक जो है वो सातवाहना का फाउंडर हुआ करता था। इसके बाद कौन आया था, इसके बाद इनके भाई आए थे कहना, और कहना के बाद जो अगला रूलर आया था वो आया था सतकर्णी। ये इंपॉर्टेंट रूलर है। क्या हुआ था कि सातवाहना रूलर हुआ करते थे, उसमें से तीन ही इंपॉर्टेंट रूलर आए हैं, उनमें से एक है सतकर्णी, गौतमीपुत्र सतकर्णी, ठीक। तो देखते हैं फिर, देखो अब हमें इनके बारे में कहाँ से पता चलता है। सबसे पहली बात तो ये तीसरा किंग हुआ करता था, छप्पन साल के लिए इसने रूल किया। और खारवेला एक हुआ करते थे, खारवेला रूलर हैं, याद करो खारवेला कहाँ के रूलर हैं, ये उड़ीसा के रूलर हुआ करते थे। और इनके बारे में हमें कहाँ से जानने को मिलता है, इनके हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन से जानने को मिलता है। और हाथी गुम्फा इंस्क्रिप्शन में वो ये, ये कहते हैं कि इन्होंने सतकर्णी किंग जो है इसको इन्होंने भगा दिया था, या फिर इन्होंने इससे लड़ाई वगैरह की हुई थी और इन्होंने बाद में इसको हरा भी दिया था, ठीक। तो ये चीज़ भी हमें जानने को मिलती है। इसके बाद जो हमें नाना घाट इंस्क्रिप्शन देखने को मिलता है, अब नाना घाट इंस्क्रिप्शन से हमें ये जानने को मिलता है कि जो गौतमीपुत्र सतकर्णी है इसे हम दक्षिण पथ का लॉर्ड भी कहते हैं। लॉर्ड मतलब होता है कि महान सम्राट, जो मतलब महान आदमी है जिसने पूरा कब्जे में कर रखा है पूरा दक्षिण पथ को। दक्षिण पथ क्या है, साउथर्न ट्रेड रूट है। याद करो मैंने तुम्हें बताया था पिछली क्लास में, साउथर्न ट्रेड रूट हुआ करता था दक्षिण पथ, उसका ये लॉर्ड हुआ करता था, ठीक। और ये ना, ये जो नागानिका इंस्क्रिप्शन है, सॉरी नाना घाट नहीं, नागानिका इंस्क्रिप्शन जो है ये किसने लिखवाया है, ये कोई इंपॉर्टेंट वुमेन हुआ करती होगी, ये किसी की विडो थी, कोई एक पहला रूलर हुआ करता होगा, उसकी ये विडो हुआ करती होगी, उसने ये नागानिका इंस्क्रिप्शन लिखवाया है, ठीक, समझ गए। और जो नाना घाट इंस्क्रिप्शन है वो फिर गौतमीपुत्र सतकर्णी की माँ ने लिखवाया हुआ था, ठीक। इसके बाद कौन आता है कि धीरे धीरे रूलर्स आते रहते हैं, फिर अल्टीमेटली कौन आता है, फिर आते हैं हाला। हाला कौन होते हैं, सॉरी गौतमीपुत्र सतकर्णी नहीं, ये सिर्फ नॉर्मली सतकर्णी है, सतकर्णी प्रथम है, ठीक। तो इस चीज़ को तुम ध्यान रखना, इनकी ये वाइफ ये नागानिका होती है, ठीक। तो इस चीज़ को तुम ध्यान रखना, सॉरी मैं थोड़ा गलत कर गया था, बाकी सब चीज़ें इन्फॉर्मेशन सही थी। इसके बाद आते हैं हाला। हाला जो होते हैं वो सत्तरवें किंग होते हैं सातवाहना रूलर्स के, और ये अपनी किताब लिखते हैं गाथा सप्तशती। सो ये चीज़ को तुम ध्यान रखना, गाथा सप्तशती ये लिखते हैं और ये इरोटिक किताब होती है, ये जो प्राकृतिक लैंग्वेज में लिखी जाती है। इसके बाद फिर आते हैं गौतमीपुत्र सतकर्णी, ठीक। तो गौतमीपुत्र सतकर्णी के आसपास क्या होता है, ये अल्टीमेटली तुम याद करो ये नहापना को हरा देते हैं, ठीक। और इनकी साकात से लड़ाई चलती रहती है और नहापना को ये हरा देते हैं, ठीक। तो इस चीज़ को तुम ध्यान रखना।
देखो इसके बाद जो इनका इनकी जो मदर होती हैं गौतमी बालश्री, ये नासिक में क्या करती हैं, ये अपना इंस्क्रिप्शन छपवाती हैं और ये इनको बताती हैं गौतमी पुत्र सातकर्णी को कि इन्होंने साका पहलवास और यवनास को हराया था। फिर गौतमी पुत्र ने क्या किया था, नहापना को भी हराया था। गौतमी पुत्र एक्चुअली क्या हुआ करता था, ये अपनी मदर का नाम अपने अपना जो मदर का नाम हुआ करते थे ये अपने आगे लगाया करते थे, जैसे गौतमी पुत्र सातकर्णी, गौतमी पुत्र पुलमई, तो ऐसे करके ही इनका नाम भी अपने आगे यूज़ किया करते थे। तो इस चीज़ को भी तुम ध्यान रख सकते हो। इसके बाद और क्या हमें देखने को मिलता है कि इन लोगों ने क्या किया है कि बुद्धिस्ट मॉन्क जो हुआ करते थे उनको कुछ केव्स दान करी हुई हैं, चाहे बुद्धिस्ट मॉन्क हो, चाहे ब्राह्मण का ब्राह्मण हो या जैना हो, सबको इन्होंने कुछ कुछ केव्स दान की हुई हैं, ठीक। तो इसे ये चीज़ हो गई। इसके बाद और हम देखते हैं, इसके बाद एक अनदर रूलर आते हैं, उनका नाम होता है वशिष्ठ पुत्र पुलमई। तो एक तो ये रूलर आते हैं, ये देखो यही जो रूलर होते हैं ये रुद्र दमन से हार जाते हैं। रुद्र दमन से हारने के बाद हमने जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन इसके पहले पढ़ा था, तो जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन में रुद्र दमन क्या कहते हैं कि मैंने वशिष्ठ पुत्र पुलमई को हरा तो दिया, लेकिन अल्टीमेटली क्या है कि इसको मैंने मारा नहीं, इसको मैंने इसकी टेरिटरी कंज्यूम करने दी, इसको मैंने टेरिटरी इसकी लेने दी, क्योंकि ये मेरा रिश्तेदार हुआ करता था। और इस टाइम पे हमें पहले रेफरेंसेस हमें देखने को मिलता है, पहला हमें ऐसे रेफरेंसेस देखने को मिलने लगते हैं। कैसे रेफरेंसेस देखते हैं कि किसी राजा को हराया तो जा रहा है, लेकिन हराने के बाद उसको उसकी टेरिटरी ली नहीं जा रही है, उसको वापस दे दी जा रही है। तो कहीं ना कहीं तुम देख सकते हो कि सामंतवाद जो है वो शुरुआत हो रही है कि ठीक है तुम किसी को हरा दो और हराने के बाद उसकी टेरिटरी जो है वो तुम उसको वापस दे दो, ठीक है तुम रूल करो। तो सामंतवाद के प्रथम जो अवशेष हैं वो हमें सातवाहना से और कहीं ना कहीं इंडो ग्रीक के टाइम से देखने को मिलते थे, क्योंकि स्ट्रेटगोस में भी वो कहीं ना कहीं यही किया करते थे कि मिलिट्री कमांडर्स को अपनी ज़मीन दे दिया करते थे, और ज़मीन देने के बाद उनसे कहा करते थे कि जाओ जाके रूल करो वहाँ पे, ठीक। तो ये सब चीज़ें इन्होंने भी की। और वशिष्ठ पुत्र पुलमई जो हुआ करते थे, उनकी जो कैपिटल हुआ करती थी वो पैठन हुआ करती थी। पैठन कहाँ पे है? पैठन अश्मका में है, ठीक है। तो अश्मका की कैपिटल जो पैठन है वो हुआ करती थी, पैठन इसका प्रेजेंट नेम है, ठीक। इसके बाद आ गई, फिर आते हैं अगले आते हैं यज्ञश्री सतकर्णी। अब यज्ञश्री सतकर्णी जो होते हैं उनकी जो क्या कहा जाता है कॉइन्स हुआ करते हैं, उनके कॉइन्स में हमें शिप्स के रेफरेंसेस भी देखने को मिलते हैं। हमें शिप्स के रेफरेंसेस जो होते हैं वशिष्ठ पुत्र पुलमई और यज्ञश्री सतकर्णी के कॉइन्स से देखने को मिलते हैं। फाइन, ये चीज़ तुम समझ गए होगे। और जब सातवाहना का एंड होता है थर्ड सेंचुरी बीसी में, तो उनकी जगह पे कौन आ जाते हैं? उनकी जगह पे वाकाटका आ जाते हैं, उनकी जगह पे कदम्बास आ जाते हैं, उनकी जगह पे कौन आते हैं? अभिनार आ जाते हैं और इक्ष्वाकु भी आ जाते हैं, ठीक। अगर इनके रिलीजन की बात करें तो सातवाहना जो हुआ करते थे ब्राह्मण का रिलीजन के लोग हुआ करते थे, चाहे सातवाहना हो, चाहे चेरा हो, चाहे पांड्या हो, चाहे चोला हो, चाहे गुप्ता हो, चाहे हर्षवर्धन हो, अब जितने भी रूलर आएंगे वो सब ब्राह्मणिकल डायनेस्टी के ही आएंगे और इनका जो एडमिनिस्ट्रेशन होगा ना वो भी काफ़ी हद तक सेम होगा, जो हम आगे जाके डिस्कस करने वाले हैं, जो हम आगे जाके कभी हम देखेंगे, ठीक है, अगली क्लासेस में, ठीक। और देखो ये अपनी माँ का नाम यूज़ करते थे, याद करो गौतमी पुत्र सतकर्णी है ना, तो गौतमी जो है वो इनकी माँ हुआ करती थी। एक, एक कॉमन टाइटल जो था वो इन्होंने ले रखा था, ठीक। इस चीज़ को तुम ध्यान रखना, इनका एडमिनिस्ट्रेशन हम देखेंगे बाद में। वैसे तो तुम्हें मेनली अगर तुम एडमिनिस्ट्रेशन अगर तुम आगे हम तुम्हें समझाएंगे, अगर मौर्यास का तुम एडमिनिस्ट्रेशन समझ गए होगे तो तुम क्या करोगे, तो तुम सबका ही एडमिनिस्ट्रेशन समझ जाओगे, चाहे सातवाहना हो चाहे आगे कितने भी रूलर्स हो, इस चीज़ को हम आगे देखेंगे, फाइन। इसके बाद और क्या होता है, सबसे पहला जो हमें रॉयल ग्रांट ऑफ लैंड का जो रेफरेंस है वो हमें यहाँ से देखने को मिलने लगता है। मतलब क्या है, ये लोग लैंड जो हुआ करता था उसको क्या करते थे, उसको दान दे दिया करते थे। क्यों दान दे दिया करते थे? अल्टीमेटली क्या होता है, जब रोम से ट्रेड खत्म होती है तो पहले क्या हुआ करता था, याद करो वैदिक टाइम से जो जो ब्राह्मण हुआ करता था, ब्राह्मण के साथ क्या हुआ करता था, याद करो, ब्राह्मण अगर कोई दान करता था, ब्राह्मण सॉरी ब्राह्मण कोई हवन करता था या ब्राह्मण कोई काम करता था तो दान या दक्षिणा दी जाती थी, है ना। लेकिन अब अल्टीमेटली क्या होने लग रहा है कि अब दान दक्षिणा के लिए क्या है, जैसे गोल्ड वगैरह दिया जाता था, है ना, कॉइन्स वगैरह दिए जाते थे। तो अल्टीमेटली अब क्या हो रहा है, रोम से हमारी ट्रेड जो है वो खत्म हो गई है। प्लिनी जब जाके वहाँ पे लेक्चर देते हैं तो उनकी वजह से क्या होता है, उनकी वजह से जो रोम होता है वो ट्रेड पूरी बंद कर देता है। वो ये कहते हैं कि पूरा का पूरा जो सोना है ना, वो पूरा का पूरा सोना ग्रीस का निकल के जा रहा है, चला जा रहा है, कहाँ चला जा रहा है, इंडिया की तरफ चला जा रहा है, और इंडिया जो है वो सिंक ऑफ गोल्ड बनती जा रही है, और ऐसे ही चलता रहा ना तो हम एक दिन पूरे गरीब हो जाएंगे, ठीक। तो इंडिया के साथ पूरी ट्रेड अभी के अभी बंद करो। तो जो रोम होता है वो क्या करता है, वो पूरी की पूरी ट्रेड पे बैन लगा देता है प्लिनी के बाद, ठीक है। तो ये चीज़ होती है। अब देखो, अब देखो रोम के साथ जो ट्रेड बंद होती है तो इंडिया में गोल्ड वगैरह आना बंद हो जाता है। जब इंडिया में गोल्ड वगैरह आना बंद होता है तो इसके साथ एक नुकसान क्या होता है कि अब ब्राह्मणों को तुम गोल्ड तो दे नहीं पाओगे, सिल्वर दे नहीं पाओगे, तो अब उनको दान दक्षिणा में क्या दिया जाए। एक तो ब्राह्मणिकल डायनेस्टी है तो ब्राह्मण की तो काफ़ी ज़्यादा पूछ चल रही है, तो अब उनको क्या दिया जाए, तो अब इनको ये देने लगते हैं क्या, लैंड ग्रांट, ठीक है। तो इसी जगह से हमें लैंड ग्रांट या फिर सामंतवाद के सबसे पहले जो हैं वो क्या देखने को मिलते हैं, सबसे पहले हमें अवशेष यहाँ पे देखने को मिलने लगते हैं। उसमें क्या हमें देखने को मिलता है, ये देखने को मिलता है कि हम्म, देखो गौतमीपुत्र सतकर्णी जो होते हैं उनका हमें एक इंस्क्रिप्शन देखने को मिलता है। वहाँ से हमें क्या देखने को मिलता है कि ये पहला इंस्क्रिप्शन है जहाँ पे ये बता रहे हैं कि बुद्धिस्ट मॉन्क जो हुआ करते थे उनको एक फील्ड दी गई है, उनको पूरी पूरी एक फील्ड ही दान में दे दी गई है। उसके बाद ब्राह्मण्स को भी दान में फील्ड कुछ दी गई है और उनको कुछ एक्सेप्शंस भी दिए गए थे। कैसे एक्सेप्शन हुआ करते थे कि कोई भी रॉयल ट्रूप है अगर कभी वो हमला करेगा तो वो इनकी फील्ड से नहीं गुजरेगा, और भी बाकी चीज़ें हैं कि इनके इनको सॉल्ट सॉल्ट निकालने पर टैक्स नहीं लगेगा, और मतलब जो मतलब free from the control of state official, जो स्टेट ऑफिशियल्स हुआ करते थे उनसे भी ये फ्री ऑफ कंट्रोल रहा करेगा। तो ये बेसिक सी चीज़ें हैं, बेसिक से राजा हुआ करते थे, ये सब चीज़ें तुम्हें देखनी होंगी। और इसके बाद तुम्हें एक चीज़ क्या करनी होगी, सातवाहना की जो रूलर की क्रोनोलॉजी है वो तुम्हें एक बार देख के जानी होगी, ठीक। तो इनकी क्रोनोलॉजी जो होती है रूलर्स की, वो तुम रूलर्स की क्रोनोलॉजी विकीपीडिया पे जाना और वहाँ जाके इस चीज़ को तुम सर्च कर लेना, ठीक है। तो दिस इज इट. ये हमारी यहाँ पे सातवाहना रूलर भी खत्म हुए, शुंगा रूलर भी खत्म हुए। अब हम आते हैं साउथ इंडिया के आसपास। तो साउथ इंडिया के आसपास आने के आसपास हमें आते हैं चेरा, चोला और पांड्या। तो इन तीन डायनेस्टीज़ के बारे में हमें पढ़ना होगा, ठीक। तो बेसिक सा इसमें इन्फॉर्मेशन हम आपको देने वाले हैं, इसके बाद की जो इन्फॉर्मेशन होगी वो तुम्हें अगले वीडियो में देंगे, बट अभी थोड़ा सा और बचा हुआ है, हम देख लेते हैं। ओके, तो चोला, चेरा और पांड्या जो हुआ करते थे, देखो ये साउथ इंडिया में रूल किया करते थे। तो साउथ इंडिया की अगर हम तुम्हें history के बारे में बताएं तो देखो क्या होता है। साउथ इंडिया की जो history होती है वो वैदिक काल जो हुआ करता था इंडिया में, नॉर्थ टाइम पे जब वैदिक काल चल रहा था तो साउथ टाइम पे वहाँ पे मेगालिथिक काल चल रहा था, ठीक। जब नॉर्थ इंडिया में वैदिक वैदिक काल चलता है, वैदिक काल को हम किससे पहचानते हैं? आयरन से पहचानते हैं। तो यहीं पे साउथ में चल रहा होता है मेगालिथिक। मेगालिथिक को तुम कह सकते हो साउथ इंडिया का आयरन एज, ठीक। साउथ इंडिया का आयरन एज तुम किसको कहोगे? तुम कहोगे मेगालिथिक को। तो मेगालिथिक को साउथ इंडिया का आयरन एज कहा जाता था। अल्टीमेटली क्यों कहा जाता है? देखो साउथ इंडिया में क्या हुआ है, साउथ इंडिया में पुरा पाषाण काल आया है, पैलेोलिथिक, फिर आया है मीजोलिथिक एज जिसे हम मध्य पाषाण काल कहते हैं, फिर आया है नव पाषाण काल, और नव पाषाण काल के बाद फिर यहाँ पे क्या आया है, यहाँ पे ब्रॉन्ज एज नहीं आया, यहाँ पे पहले कॉपर एज आया है, कॉपर के बाद क्या है, ब्रॉन्ज एज यहाँ पे नहीं आया है, नॉर्थ इंडिया में ब्रॉन्ज एज आया है, फिर डायरेक्टली यहाँ पे क्या आया है, डायरेक्टली यहाँ पे मेगालिथिक या फिर आयरन एज आया हुआ है। तो यहाँ पे ब्रॉन्ज एज क्यों नहीं आया? तो मैंने तुम्हें पुराने वीडियोस में क्या बताया था कि ब्रॉन्ज बनाने के लिए तुम्हें क्या क्या चाहिए होता है। ब्रॉन्ज बनाने के लिए तुम्हें कॉपर चाहिए होता है, ब्रॉन्ज बनाने के लिए तुम्हें टिन चाहिए होता है। कॉपर तो चलो ये लोग राजस्थान से ले आते हैं, ठीक है, राजस्थान से कॉपर लाया जा सकता था, लेकिन टिन जो है, टिन उस टाइम पे अफगानिस्तान, ईरान वाले एरिया में मिला करता था। जब तक तुम टिन नहीं ला पाओगे तब तक तुम ब्रॉन्ज नहीं बना पाओगे, इसलिए साउथ इंडिया में कभी ब्रॉन्ज एज आई ही नहीं। तो इस चीज़ को भी तुम ध्यान रखोगे। यहाँ सीधे आयरन एज आई है, जो वैदिक काल के लोग हैं उनके टाइम से फिर आयरन एज यहाँ पे आना शुरू हुई थी, क्योंकि वैदिक लोग जो होते हैं वो धीरे धीरे माइग्रेट करके साउथ इंडिया में जाने लगते हैं। जैसे हमें जब आगे जाके जब हम संगम एज के बारे में पढ़ेंगे, संगम असेंबली के बारे में पढ़ेंगे, तो हमें ऋषि अगस्त के बारे में जानने को मिलेगा। और ऋषि अगस्त जो हुआ करते थे, ये कौन हुआ करते थे? ये नॉर्थ इंडिया के प्रोमिनेंट सेज हुआ करते थे, संत हुआ करते थे। और ये जब इनका नाम हमें साउथ इंडिया में जानने को मिलता है तो हमें ये पता चलता है कि जो नॉर्थ इंडिया के जो वैदिक आर्यंस हैं वो धीरे धीरे साउथ इंडिया में भी ट्रैवल करके जाने लगे हैं। और जो नॉर्थ इंडिया के कुछ भगवान भी होते हैं, चाहे शिव हों चाहे बुद्ध हों, इनके नाम भी हमें साउथ इंडिया में देखने को मिलते हैं। और तुम देखो इसके पहले जो माइग्रेशन था, चंद्रगुप्त मौर्य थे, वो भी साउथ इंडिया में कर्नाटका में गए थे, श्रवणबेलगोला में, ठीक। इसके बाद बिंदुसार जो थे, बिंदुसार ने अल्टीमेटली क्या किया था, याद करो अश्मका को हरा दिया था। तो मौर्यास जो थे वो भी साउथ इंडिया तक नीचे तक जा चुके थे और इसके बाद वैदिक आर्यंस भी नीचे साउथ इंडिया में ट्रैवल करने लगे थे, जैनिज्म भी नीचे पहुंच गया था, ठीक है। तो ये चीज़ होने लग गई थी। अब देखो इसके साथ साथ फिर आगे की चीज़ें हैं जो हम आगे अभी देखेंगे। एक चीज़ अब तुम्हें और बता दें, अब देखो बुद्धिज़्म जो है, बुद्धिज़्म और जैनिज़्म जब ये साउथ इंडिया में जाएगा तो एक्चुअली देखो ये लोग तो मीट वगैरह खाते नहीं हैं, तो ये क्या करेंगे, ये ये अपना एग्रीकल्चर भी साथ में साउथ इंडिया में लेके जाएंगे। इस तरीके से क्या होता है कि साउथ इंडिया में एग्रीकल्चर की प्रैक्टिस होना भी स्टार्ट हो जाती है, ठीक, ये चीज़ हो गई। इसके बाद और अगर हम तुम्हें बताएं और क्या होता है, संग देखो साउथ इंडिया में क्या होता है, साउथ इंडिया जो है वो संगम, जितनी भी संगम एज है, ठीक है, देखो संगम एज कहाँ से आई, अल्टीमेटली मेगालिथिक जो है, अगर तुम्हें मेगालिथिक के बारे में बताएं, मेगा मतलब होता है बड़ा और लिथिक मतलब होता है पत्थर। तुम्हें क्या बताया था, मेगालिथिक जो होता है वो आयरन एज कही जाती थी, है ना। तो मेगा मतलब होता है बड़ा और लिथिक मतलब होता है पत्थर। तो ये क्या बड़े पत्थर हैं, तो अल्टीमेटली क्या किया करते थे, जब ये अपनी कब्र खोदा करते थे, कोई मर जाता था और जब ये कब्र खोदा करते थे तो उस कब्र के ऊपर ये क्या किया करते थे, बड़े बड़े पत्थर रख देते जिन्हें हम डोलोमाइट भी कहते थे, ठीक। तो बड़े बड़े पत्थर जो हैं वो इसके ऊपर रख दिया करते थे, एक पत्थर यहाँ बड़ा, एक पत्थर यहाँ बड़ा, एक पत्थर यहाँ बड़ा, एक पत्थर यहाँ बड़ा। इस तरीके से ये अपनी हड्डियों को, अवशेषों को दफनाया करते थे जो लोग मर जाया करते थे, फाइन। तो इसीलिए इन्हें हम मेगालिथिक कहा करते हैं। और मेगालिथिक जो है वो अल्टीमेटली कहा जाता है कि 600, आई आई थिंक मुझे डेट शायद याद नहीं, 600 बीसी से लेके 300 बीसी के आसपास ये वाला पीरियड चलता है। If I am not wrong, गलत भी हो सकता है, मुझे थोड़ा कम याद आ रहा है ये पीरियड, बट हाँ तुम कोर कॉन्सेप्ट समझ गए ना, बाकी चीज़ें तुम देख लेना इनको, ठीक। तो देखो ऐसा होता है। अब इस टाइम पे क्या होता है, इसके बाद मेगालिथिक के बाद फिर आता है संगम एज। तो संगम एज फिर साउथ इंडिया में आता है। ये कब से आता है, ये 300 बीसी से लेके 300 एडी के आसपास आता है। और, और इस टाइम पे कौन सी पार्टीज रूल करती हैं, इस टाइम पे चोला, चेरा और पांड्या, ये तीन डायनेस्टीज जो होती हैं वो यहाँ पे इंडिया में आके रूल करती हैं। अब देखो इन जब तीन इंडिया में डायनेस्टी आके रूल करती हैं तो संगम एज के बारे में हमें जानने को कहाँ से मिलता है, तो ये हमें जानने को मिलता है संगम लिटरेचर से। संगम का साहित्य जो है, संगम का जो लिटरेचर है, वहाँ से हमें जानने को मिलता है। अब जैसे हम तुम्हें वैदिक काल में हमने तुम्हें बताया था, वैदिक काल में तुम्हें क्या बताया था कि जना जो हुआ करते थे वो आगे जाके जनपद बन गए थे, और जनपद आगे जाके महाजनपद बन गए थे, महाजनपद आगे जाके पूरा का पूरा साम्राज्य बन गया। तो ये सब हमें जानने को मिलता है वैदिक टेक्स्ट से। ऐसे ही जब संगम लिटरेचर है, संगम लिटरेचर में हमें पता चलता है कि कैसे जो गाँव हुआ करते थे वो आगे जाके कैसे बड़े बड़े शहर बन गए और कैसे फिर ये चोला चेरा पांड्या में कन्वर्ट हो गए। तो हम थोड़ा संगम लिटरेचर के बारे में जान लेते हैं। मैंने थोड़े हल्के से यहाँ कोने में नोट्स बनवाए हुए हैं आपके लिए। तो संगम लिटरेचर जो हुआ करता था, अल्टीमेटली क्या हुआ था संगम लिटरेचर में, मैं तुम्हें बताता हूँ।
कि संगम लिटरेचर जो हुआ करता था, यहाँ पे तीन असेंबलीज हुई हैं, ठीक। संगम लिटरेचर में तीन असेंबलीज हुई थी। क्या असेंबली हुई थी एक्चुअली, क्या कहा जाता है कि तीन असेंबली हुई हैं, उन तीन असेंबलीज में इनने अपनी पूरी की पूरी हिस्ट्री लिखी हुई है, क्या क्या साउथ इंडिया में चल रहा है। तो ये सब चीज़ें जो हैं, ये डेवलपमेंट जो है वो साउथ इंडिया में बताई गई हैं। तो पहली जो असेंबली होती है, याद करो, मदुरई में हुई थी, ठीक, और इसका हमें कोई भी रेफरेंस देखने को नहीं मिलता है, ठीक है, कोई भी बुक हमारे आसपास नहीं बची हुई। क्यों नहीं बची हुई है, अभी हम तुम्हें आगे बताएंगे। तो पहली असेंबली जो थी वो मदुरई में हुई थी। कौन चेयरमैन था? चेयरमैन थे अगस्त ऋषि, ठीक है। तो ये चीज़ तुम्हें याद रखनी है, अगस्त ऋषि नॉर्थ इंडिया के ऋषि हुआ करते थे। अगर ये साउथ इंडिया में आके किसी, किसी अगर उसके हेड बन रहे हैं तो इसका मतलब है कि कल्चरल अमलगेशन इंडिया में स्टार्ट हो रहा है, ठीक है। तो चेयरमैन अगस्त ऋषि थे, कोई बुक इसकी बची नहीं है। इसके बाद सेकंड जो संगम लिटरेचर हुआ है, संगम की जो बैठक हुई है वो हुई है कहाँ? वो हुई है कपाडापुरम में, कपाडापुरम में हुई है। और इसके कौन लीडर हुआ करते थे? इसके जो पैट्रोनेज जो लीडर हुआ करते थे वो थे तोलकापियम, ठीक है। तोलकापियम ने किताब भी लिखी है, तोलकापियर। इसके बाद जो तीसरी असेंबली होती है वो मदुरई में होती है। इसको कौन देखता है? इसको देखते हैं नाइकर। अब यहाँ जो तीसरी असेंबली होती है इससे हमें पता चलता है, इससे हमें क्या पता चलता है कि जो पहली और दूसरी असेंबली हुआ करती थी उसकी किताबें क्यों नहीं बच पाई, क्योंकि एक बहुत बड़ी फ्लड आ गई थी और उस फ्लड में क्या हुआ था कि सारा का सारा जो लिटरेचर है वो सारा बह के चला गया था। इसलिए जो तीसरी लिटरेचर हो रही है नाइकर के अंडर, इसमें हमें पता चल रहा है कि क्या क्या हुआ था, कैसे कैसे सारा डेवलपमेंट हुआ है। पहला डेवलप के जो पांड्या किंग्स हुआ करते थे उन्होंने सारा का सारा संगम लिटरेचर को पैट्रोनेज दिया है और इसी से हमें चोला और चेरा के बारे में पता चलता है। और अल्टीमेटली हमें यह भी पता चलता है, ये कहते हैं कि शिवजी जो हुआ करते थे, शिवजी ने पहली जो पहला जो क्या कहा जाता है, पहली जो बैठक थी उसको पैट्रोनाइज भी किया था। तो इससे हमें ये पता चलता है कि जो नॉर्थ इंडिया के गॉड जो हैं, भगवान हैं, वो भी साउथ इंडिया में आके प्रोमिनेंट होने लग रहे हैं, ठीक। तो इस चीज़ को तुम ध्यान रख लेना। इसके बाद जो थर्ड लिटरेचर होती है वो क्या होती है, जो देखो और क्या होती है, एक चीज़ ये कहा जाता है कि जो संगम लिटरेचर है ये एक या दो या दस दिन में नहीं लिख दी गई, कहा जाता है इसको अल्टीमेटली लिखने में आठ हज़ार साल लिखे, ऐसा उन्होंने लिखा हुआ है आठ हज़ार साल, but that could be the another thing. हो सकता है कि आठ हज़ार यहाँ पे कुछ और हो, हम कुछ और समझ रहे हो, क्योंकि जो जीरो का निर्माण है, जो जीरो की डिस्कवरी है वो किसने करी है, वो करी है आर्यभट्ट ने। तो ये तो गुप्ता टाइम के पीरियड के आसपास आ पाएंगे। तो अभी हमें नहीं पता है कि जीरो को ये क्या मतलब, ये तीन जीरो हो सकता है इनकी जो काउंटिंग है वो कुछ और हुआ करती हो, अभी मतलब सर्टेन नहीं है, तो हो सकता है आठ हज़ार ना हो, कुछ और भी हो। अब देखो थर्ड लिटरेचर जो होती है उसमें क्या होता है, कुछ सॉरी संगम लिटरेचर में कुछ इंपॉर्टेंट किताबें भी लिखी जाती हैं। इनमें से एक होती है मेलका नक्कू, एक होती है किलका नक्कू। तो मेलका नक्कू जो होती है वो 18 मेजर वर्क्स होते हैं इसमें, ठीक है। और ये जो होती है नैरेटिव होती है। नैरेटिव का मतलब होता है कि जैसे मैं तुमसे बोल रहा हूँ वैसे ये बात लिख दी जाएगी। राम जो हुआ करता था वो कल के दिन बर, बर, बरसात में जा रहा था और उसको रास्ते में कोई और मिल गया, एक शैतान मिल गया, ऐसे करके ये नैरेटिव वर्जन होता है, ठीक है। तो मेलका नक्कू जो हुआ करती थी नैरेटिव हुआ करती थी, और जो किलका नक्कू हुआ करती थी वो डाइडेटिक हुआ करती थी। डाइडेटिक का मतलब होता है दोहा फॉर्म में लिखा हुआ। दोहा मतलब जैसे जो पोयम होती है वो दोहा फॉर्म में होती है। कबीर के तुमने कभी दोहे पढ़े हो तो जो किलका नक्कू हुआ करती थी वो डाइडेटिक फॉर्म में हुआ करती थी, और इसको हम अठारह छोटे माइनर वर्क्स कहा करते हैं, ठीक है। और इन्हीं के टाइम पे क्या होता है, दो किलका नक्कू में दो और किताबें में डिवाइड होती है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं अल्टीमेटली एक होती है पट्टू पट्टू, ठीक है, एक होती है पट्टू पट्टू और एक होती है इसके बाद इतुरगुलई, ठीक है। तो पट्टू पट्टू इतुरगुलई ये दो और होती हैं, ठीक है। तो इस चीज को तुम ध्यान रखना। इसके बाद और हम देखते हैं आगे जाके, यहाँ पे जैसे नॉर्थ इंडिया में हमें दो एपिक्स देखने को मिलती हैं, रामायण और महाभारत, ऐसे ही साउथ इंडिया में भी हमें पांच एपिक्स देखने को मिलती हैं। कौन कौन सी होती हैं वो पांच एपिक? एक होती है शिल्पाधिक्रम, ये लव स्टोरी होती है जो इलंगल मुदगिल ने लिखी है। इसके बाद आती है मनी मुकलर, मनी मुकलर के बाद आती है शिवाका चिंतामणि, इसके बाद आती है वल्लपथी और फिर आती है कुंता कोलाई, ठीक है। तो ये पांच जो होते हैं, इन पांच ये जो किताबें हैं ये लिखी गई, इनको तुम याद रखना, पूछी जा चुकी हैं। इसके बाद संगम लिटरेचर से हमें ज्योग्राफी के बारे में पता चलता है, किस तरीके से जो सोसाइटी हुआ करती थी वो डिवाइड हुआ करती थी। और अल्टीमेटली ये जो सवाल है ये यूजीसी पूछ चुकी है, क्या क्या हुआ करती थी। एक हुआ करते थे वहाँ पे कुरुंजनी, एक वहाँ पे क्लास हुआ करती थी जिसे हम कहते थे कुरुंजनी। कुरुंजनी कौन हुआ करते थे? वो हंटर और गैदरर हुआ करते थे, ठीक है। हंटिंग और गैदरिंग करके जो वहाँ पे अपना गुजारा बसर किया करते थे वो कुरुंजनी हुआ करते थे। फिर एक पलई हुआ करते थे, पलई कौन हुआ करते थे? पलई रॉबर्स हुआ करते थे, फाइन। इसके बाद फिर अगले जो हुआ करते थे वो हुआ करते थे मुल्लई, ठीक है, मुल्लई हुआ करते थे। फिर जो जिन्हें हम क्या कहते हैं, जो एनिमल हस्बेंड्री किया करते थे, पशुपालन किया करते थे। फिर होते थे मुरुतम, मुरुतम जो हुआ करते थे वो एग्रीकल्चर देखा करते थे। नेवल जो हुआ करते थे वो अल्टीमेटली फिशिंग वगैरह करके अपना गुजर बसर किया करते थे, ठीक। तो इस चीज़ को तुम समझ गए, बाकी चीज़ें हम तुम्हें बता दी। अब देखो तीन जो किंगडम्स हुआ करते थे, चोला, चेरा और पांड्यास, इनके बारे में ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो हमें कुछ नहीं पता है, बेसिक बेसिक से किंगडम है। तुम एक काम करना, तुम ल्यूसेंट बुक उठाना और वहाँ से उठा के तुम क्या करना, वो किंगडम जो थोड़ा थोड़ा उनकी इन्फॉर्मेशन दी गई है, जैसे कलाई कलार हो गए और जो बेसिक बेसिक इन्फॉर्मेशन है वो तुम देख लेना। अब जो बाकी का जो कॉन्सेप्ट था वो मैंने तुमको यहाँ पे समझा दिया। देखो थोड़ी चीज़ें हम तुम्हें और बताते हैं, यहाँ पे क्या बताते हैं। देखो संगम एज कहा जाता था मेनली, और यहाँ पे क्या हुआ करता था, चोला जो हुआ करते थे वो मेनली तंजौर के आसपास हुआ करते थे, और इनकी जो कैपिटल हुआ करती थी वो उरैयूर हुआ करती थी, ठीक। पांड्या जो हुआ करते थे उनकी कैपिटल मदुरई हुआ करती थी। चेरा जो हुआ करते थे उनको आपके उनको हम केरला पुत्र भी कहते हैं। अशोका के जो इंस्क्रिप्शन देखने को मिले हैं उनसे हम इन्हें केरला पुत्र भी कहते हैं। और अल्टीमेटली जो आपका यूजीसी का सिलेबस है उसमें केरला पुत्र ही लिखा हुआ है। इनकी कैपिटल क्या हुआ करती थी? इनकी कैपिटल जो है वो वांजी हुआ करती थी। इनके अगर तुम इंपॉर्टेंट पोर्ट की बात करोगे तो चोला का जो इंपॉर्टेंट पोर्ट होता था वो पुहार होता था, पांड्या का इंपॉर्टेंट पोर्ट कोरकई हुआ करता था, और जो अल्टीमेटली चेरा हुआ करते थे उनका जो इंपॉर्टेंट पोर्ट था वो टुंडी या फिर मुचरी हुआ करता था। फाइन, समझ गए। इसके बाद और क्या हुआ करता था, किंग जो हुआ करता था उसे हम क्या कहा करते थे, उसे हम कहा करते थे वेंडार। वेंडार को हम किंग कहा करते थे, वेलार को हम क्या कहते थे, चीफ्टियन कहा करते थे। चीफ्टियन तुम एक प्रकार से ये मान सकते हो छोटे नोबल्स को हम चीफ्टियन कहा करते हैं। तो ये बेसिक सी चीज यहाँ पे हमें इनको देखने को मिलती है। और क्या हुआ करता था, और अल्टीमेटली ये क्या क्या करते थे, अपनी अलायंस भी बनाया करते थे, हलाने के लिए अलायंस भी बनाया करते थे। जैसे एक बैटल होती है साउथ इंडिया में, उस बैटल में क्या होता है कि चोला को हराने के लिए पांड्या और चेरा जो होते हैं वो अपनी एक अलायंस बनाते हैं चोलास को हराने के लिए। लेकिन अल्टीमेटली क्या होता है, चोला जो होते हैं उन्हें हरा देते हैं, ठीक है, चोला हारते नहीं है, ठीक। ये सब चीज़ें हो गई। और फिर देखो साउथ इंडिया में वैदिक सेक्रीफाइसेस भी हमें देखने को मिलने लगते हैं। मैं तुम्हें क्या बताया था, जब नॉर्थ इंडिया से लोग अगर इंडिया में आ रहे हैं साउथ इंडिया में, तो क्या होगा, अपने अपने साथ साथ में वो कल्चर्स भी लेके आएंगे, तो क्या होगा, हमें सेक्रीफाइसेस भी देखने को यहाँ पे मिलने लगते हैं। और भगवान जो होते हैं उनकी पूजा होने लगती है, जैसे भगवान विष्णु की पूजा होती है वो भी होने लगती है। फाइन, तो इस चीज़ को तुम ध्यान रखना। और अगर हम देखें इस बारे में, और देखो और साथ साथ में क्या होता है, हम्म, जैनिज्म, जैनिज्म भी इंडिया में, साउथ इंडिया में आ जाता है, ठीक। तो साउथ इंडिया में जैनिज्म भी आने लगता है। तो ये सब चीज़ें भी हम तुम्हें बता चुके हैं। इस टाइम पे जो सोसाइटी हुआ करती थी उस सोसाइटी का पक्का पता नहीं है कि ये अर्बन सोसाइटी हुआ करती थी कि रूरल सोसाइटी हुआ करती थी। हमें दोनों तरीके के रेफरेंसेज जो हैं वो यहाँ से देखने को मिले हुए हैं। कोई कोई ये कहता है कि वहाँ पे अर्बन सोसाइटी जो नहीं हुआ करती थी क्योंकि वहाँ पे हमें कुछ जो पॉलिटी हुआ करती थी वो अर्बनाइज्ड पॉलिटी हमें नहीं दिखाई देती, ऐसा लगता है कि ट्राइबल पॉलिटी है, ऐसा लगता है जनजाति वाली पॉलिटी है, ठीक। लेकिन जब हम वहाँ साउथ इंडिया में देखते हैं कि हमें जो कॉइन्स मिलते हैं वो कॉइन्स हमें बड़े सही मिलते हैं, ठीक है। तो उन कॉइन्स से हमें ये लगता है कि हमें अर्बन, अर्बन हुआ करती थी सोसाइटी। तो इस चीज़ के बीच में जो है वो डिबेट चला करती थी कि वो रूरल है कि वो अर्बन है, ठीक। तो ये चीज़ तो हो गई हमारी एंड। इसके बाद अब जो हम कल डिस्कस करेंगे, अगली क्लास में हम क्या डिस्कस करेंगे, अगली क्लास में हम पॉलिटी के बारे में डिस्कस करेंगे। किसकी पॉलिटी के बारे में डिस्कस करेंगे, हम मौर्य की पॉलिटी के बारे में डिस्कस करेंगे। जब मौर्यास की पॉलिटी हम समझ लेंगे तो अल्टीमेटली हम क्या समझ लेंगे, हम समझ लेंगे, हम सातवाहना की पॉलिटी भी समझ जाएंगे, हम शुंगा की पॉलिटी भी समझ जाएंगे, हम कण्वा की भी समझ जाएंगे, हम गुप्ता और आगे जाके हर्ष खां की भी पॉलिटी समझ जाएंगे, चोला चेरा पांड्या की पॉलिटी भी समझ जाएंगे। अल्टीमेटली पॉलिटी सेम ही हुआ करती थी, हम तुम्हें बताएंगे कैसे हुआ करती थी सेम। इसके बाद फिर हम इनकी सोसाइटी देखेंगे, इसके बाद हम इनकी इकोनॉमी देखेंगे, ठीक है। काफ़ी बड़ा चैप्टर है ये, और इसके बाद फिर कहीं आगे जाके हम गुप्ता साम्राज्य पे आ पाएंगे, ठीक। तो this is for it, I hope you like the session. अगर तुम्हें ये वीडियो पसंद आया हो तो डू लाइक इट, और अगर कोई भी डाउट हो तो you can always ask in the comment section below. Thank you for watching.